ukraine युद्ध की शुरुआत से ही iran और रूस के संबंध काफी मजबूत हुए हैं और इसकी सबसे बड़ी वजह है iran के वो घातक कामिकेज ड्रोन, जिनके दम पर रूस की सेना ने भारी तबाही मचाई है। यहां तक कि अब इन ड्रोन्स की असेंबलिंग रूस में हो रही है और इसको लेकर रूस के रक्षा मंत्री sergei shoigu iran की राजधानी तेहरान तक जा चुके हैं। वहीं ईरानी राष्ट्रपति इब्राहिम राइसी ने रूसी राष्ट्रपति vladimir putin से मुलाकात करके उन्हें और हथियार मुहैया कराने का वादा तक किया है। और अब इसी कड़ी में न्यूज एजेंसी Reuters ने जो खुलासा किया है वो इस बात की तस्दीक करता है कि ukraine युद्ध में iran पर्दे के पीछे से बहुत बड़ी भूमिका निभा रहा है। दरअसल Reuters को छह सूत्रों ने बताया है कि iran ने भारी संख्या में जमीन से जमीन पर वार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइलें रूस को दी है। सूत्रों ने न्यूज एजेंसी Reuters को बताया कि फतेह एक सौ दस जो कम दूरी की मिसाइल है, ज़ुल्फागर जैसी चार सौ मिसाइलें रूस को दी हैं। आपको बता दें कि इन मिसाइलों की मारक क्षमता तीन सौ से सात सौ किलोमीटर तक है। बड़ी बात यह है कि इन मिसाइलों को मोबाइल ट्रकों से लॉन्च किया जा सकता है। Reuters का कहना है कि रूस को ये मिसाइलों की खेप जनवरी दो हज़ार चौबीस की शुरुआत में iran से रूस भेजी गई थी। इससे पहले रूस और iran के सैन्य अधिकारियों के बीच पिछले साल ये डील पक्की हुई थी। Reuters का कहना है कि iran के एक सैन्य अधिकारी का कहना है कि कम से कम मिसाइलों की चार खेप और तीन और खेप आने वाले हफ्तों में मॉस्को भेजी जाएंगी। एक अन्य ईरानी अधिकारी ने कहा कि इनमें से कुछ मिसाइलें कैस्पियन सागर के जरिए रूस भेजी गई हैं, जबकि अन्य मिसाइलों की खेप हवाई जहाज के जरिए रूस पहुंचाई गई हैं। ईरानी अधिकारी का कहना है कि आने वाले दिनों में iran मिसाइलों की और खेप भेजेगा। वहीं दूसरी तरफ चौथे सूत्र ने Reuters को बताया कि रूस को हाल ही के दिनों में बड़े पैमाने पर iran से मिसाइलें मिली हैं। वहीं अमेरिका के एक अधिकारी का कहना है कि उनके पास इस बात के सबूत हैं कि iran और रूस के बीच बातचीत आगे बढ़ रही है। हालांकि अमेरिका ने यह जरूर कह दिया है कि अगर iran रूस को मिसाइलें बेचता है तो इसका तुरंत उसको नतीजा भुगतना पड़ेगा। अमेरिकी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के प्रवक्ता जॉन किर्बी ने इसको लेकर एक बयान भी दिया है। अपने बयान में उन्होंने कहा कि रूस को ड्रोन्स और मिसाइल सप्लाई करने को लेकर अमेरिका iran पर और प्रतिबंध लगाएगा। अमेरिका का कहना है कि अगर iran रूस को मिसाइल बेचता हुआ पाया गया तो अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की तरफ से उसके ऊपर तत्काल और कड़े प्रतिबंध लगाए जाएंगे।
If Iran proceeds with this provision of ballistic missiles, I can assure you that the response from the international community will be swift and it will be severe. For our part, we will take this matter to the U N Security Council. We will implement additional sanctions against Iran, and we will coordinate further response options with our allies and partners in Europe and elsewhere. We have demonstrated our ability to take action in response to the military partnership between Russia and Iran in the past. We will do so in the future. In response to Iran's ongoing support for Russia's brutal war, we will be imposing additional sanctions on Iran in the coming days, and we are prepared to go further if Iran sells ballistic missiles to Russia.
हालांकि Iran के विदेश मंत्री आमिर अब्दुल्लाहिन ने Reuters की इस रिपोर्ट को खारिज कर दिया है। उन्होंने अपने बयान में कहा कि मैं Iran के खिलाफ इन आधारहीन आरोपों की जोरदार तरीके से निंदा करता हूं। इस मुद्दे पर बार बार निराधार दावों से हम ऊब गए हैं। आपको बता दें कि शुरुआत से ही Iran रूस को हथियार देने को लेकर ना ना करता रहा है, लेकिन ukraine में मिले मिसाइल और ड्रोन्स के मलबों से इस बात की पुष्टि हो चुकी है कि इन्हें Iran में ही बनाया गया था।